Vitamin D3 आपके लिए क्यों ज़रूरी होता है? आपने देखा होगा कि अक्सर डॉक्टर आजकल जब भी कोई छोटी मोटी आप कंप्लेन लेके जाते हैं और कहते हैं कि मुझे बॉडी एक है, मैं थका हुआ हूँ, तो बॉडी एक बहुत बड़ी चिंता रहती है आपके लिए कि आपके विटामिन डी के लिए, तो वो डॉक्टर क्या करता है, आपको प्रिस्क्राइब कर देता है कि देखिए। उसके बड़े कारण ये है कि हम तो शहर में जो रहते हैं तो बंद घरों में रहते हैं, खुले में तो रहते नहीं हैं, तो बंद घरों में रहते हैं तो बंद ऑफिस में ऐसी मतलब एसी हम चला लेते हैं जहाँ पे हमें धूप नहीं मिलती है, और उन सबको vitamin d3 की डिफिशेंसी में हम उसको काउंट करते हैं, तो वो vitamin d3 की वो डेफिशिएंसी होती है। अब कोई भी शहर में रहने वाला इंसान अगर vitamin d3 का टेस्ट कराएगा तो क्या होगा, 95% लोगों में ये vitamin d3 का लेवल कम आएगा। उसका बड़ा कारण ये है कि हमें सनलाइट का जो सनलाइट हमें मिलती ही नहीं है, वो इसका एक्सपोज़र हमारे लिए वो कम हो जाता है। क्योंकि vitamin d3 का जो सबसे बड़ा सोर्स है वो नेचर ने दिया है। सूरज जब लाइट आपकी स्किन पर पड़ती है, सूरज की लाइट जब आपकी स्किन पे पड़ती है तो कुछ केमिकल चेंज होते हैं आपकी स्किन के अंदर, आपको vitamin d3 की भरपूर मात्रा मिलती है। अब बात करते हैं कि vitamin d3 उतना ज़रूरी क्यों है। एक्चुअल में vitamin d3 की ज़रूरत आपको आपकी हड्डियों के लिए नहीं होती है, या सिर्फ इसलिए नहीं होती कि आप मजबूत हो जाएं। और भी बॉडी के बहुत सारे फंक्शंस होते हैं जो vitamin d3 के बिना काम नहीं कर सकते, जिनको ठीक से चलाने के लिए कम से कम आपको विटामिन डी की d3 की ज़रूरत तो होती है। या सिर्फ इसलिए नहीं होती कि आपकी मतलब आप मजबूत हो जाएं। और फिर बॉडी के बहुत सारे फंक्शंस होते हैं जो vitamin d3 के बिना काम नहीं कर सकते, जिनको ठीक से चलाने के लिए हमें मतलब ठीक से काम करने के लिए vitamin d3 की ज़रूरत होती है। तो सबसे पहले जो बहुत कॉमन होती है कि कि भाई हड्डी मजबूत होती है, तो उसके बारे में ही बात कर लेते हैं। तो आपके जोड़ों के ऊपर के लिए या जो आपकी जो आपकी हड्डियां हैं अगर उनको हेल्दी रखना है तो आपको vitamin d3 लेना पड़ेगा, और उसका बड़ा कारण नहीं होता है उसका बड़ा कारण नहीं होता है कि आप जब कैल्शियम खाते हो तो आप कितना भी कैल्शियम खा लें, आप कितना भी दूध पी लें, आप कितनी भी प्रचुर मात्रा में आप कैल्शियम की टैबलेट ले लें, लेकिन अगर आपके अंदर vitamin d3 की मात्रा अगर वो कम है तो कैल्शियम आपके खून में एब्जॉर्ब ही नहीं होगा। अब अगर आप vitamin d3 की कमी के कारण कैल्शियम आपके बॉडी में अगर एब्जॉर्ब ही नहीं हो रहा है तो अब इसलिए vitamin d3 ज़रूरी हो जाता है कि उसे कैल्शियम को एब्जॉर्ब करके आपके खून में और वहाँ में हड्डियों तक वो उसको पहुँचाया जा सके। तो उसकी ज़रूरत आपकी बॉडी में, शरीर में vitamin d3 लेना आपको ज़रूरी हो जाता है। आपकी हड्डियाँ वहाँ पे डेंस हो जाती हैं, क्योंकि आपकी हड्डियाँ क्यों डेंस होती है? क्योंकि आपका वहाँ पे कैल्शियम जमा होने लगता है। लेकिन अगर vitamin d3 ही नहीं होगा तो कैल्शियम डिपॉजिट ही नहीं होगा और आपकी हड्डियाँ, दांत और ये सारी कमज़ोर, मतलब आपकी कमज़ोर क्या क्या हो जाएंगी, हड्डियाँ भी कमज़ोर हो जाएंगी, आपके दांत भी कमज़ोर हो जाएंगे और कटलेट्स भी आपको हेल्दी आपकी नहीं रहेगी। इसलिए क्या होता है फिर आपके जोड़ों में दर्द, मतलब आपके जोड़ों के दर्द में भी डॉक्टर vitamin d3 ही लेने की सलाह देता है। उसके अलावा फिर जो क्या होता है कि आपको अगर किडनी में अगर आपको इन्फेक्शन है तो वो vitamin d3 से रेगुलर होता है। अगर आपका vitamin d3 का लेवल कम है तो आपके क्या होगा, किडनी के जो आपके गुर्दे होते हैं उसकी बीमारी होने का या किडनी जल्दी फेल होने का चांसेस बढ़ जाता है। लेकिन अगर vitamin d3 अगर आपके शरीर में अच्छी मात्रा में है, जितनी ज़रूरत है तो उतनी मात्रा में अगर आपने ली है तो आपकी किडनी क्या है, हेल्दी रहती है। उसके अलावा vitamin d3 आपके लीवर के लिए बहुत ज़रूरी होता है। बहुत सारे हार्मोन्स में इसका रोल प्ले होता है। उनको बनाने में, आपको उनको हेल्दी बना के रखने में छोटे बच्चों की ग्रोथ के समय ही आपको बहुत ध्यान मतलब ज़रूरी देना हो जाता है। क्योंकि मैं भी मतलब बोल रिमूव कर रही होती है, कार्डियक के लिए अच्छा कोलेस्ट्रॉल बनाने के लिए भी आपको विटामिन डी ज़रूरी हो जाता है। इसलिए आप vitamin d3 ज़रूर लें और एक बार अपना vitamin d3 का लेवल आपको ज़रूर चेक करवा लेना पड़ेगा। आपको देखना है कि अगर आपका vitamin d3 का लेवल कम है तो उसकी डिफिशियंसी को पूरा कर लें, और, और अगर उसकी डिफिशियंसी मतलब उसकी बहुत कम है तो उसको पूरा करने के लिए कई तरीके हैं। एक तो नेचुरल तरीका है कि आप धूप में जाएं और अपनी मतलब पूरी बॉडी को आप मतलब सनलाइट में लाएं, मतलब आपकी बॉडी पे सनलाइट आनी चाहिए तो वो आप कर लें। लेकिन इससे बहुत जल्दी नहीं होगा, मतलब क्योंकि आप अगर उतनी ज़्यादा डेफिशिट है, मतलब अगर आपकी बॉडी में उतनी कमी है तो आपको क्या होगा, उसे कमी को मतलब आपको पूरा करने के लिए आपको कुछ छोटा तो मतलब आपको सप्लीमेंट लेने पड़ेंगे। बहुत सारे सप्लीमेंट आते हैं, vitamin d3 कुछ तरीके मतलब कुछ टैबलेट्स आते हैं, कुछ कैप्सूल भी आते हैं, कुछ पाउचेज़ भी आते हैं जैसे कैल्शिरोल वगैरह आते हैं। तो ये सब आपको इस्तेमाल कर सकते हैं और अपने डॉक्टर की सलाह से जो एक मेंटेनेंस मतलब जो एक मिनिमम जो डोज़ होता है तो वो आपको लेना पड़ेगा। वही माना जाता है कि जो vitamin d3 का एक कैप्सूल आप हफ्ते में, अगर हफ्ते में मतलब एक कैप्सूल आता है, नाम मुझे कैल्शिरोल करके ही आता है वो, मतलब एक कैप्सूल है जो आप हफ्ते में एक दिन छः हफ्ते लगातार ले जा, मतलब आपको छः हफ्ते आपको लगातार लेने, ज़्यादा लेने से भी आपको मतलब अगर आप उसको ज़्यादा लेते हैं तो भी आपको वो नुकसान करेगा, तो आप उसके टाइम के अकॉर्डिंग लीजिएगा। आप उसको हफ्ते में उसको एक दिन लेना पड़ता है। हाइपर विटामिन सी होगा तो वो भी आपके लिए नुकसान होते हैं, इसलिए फिर छोड़ दें। मतलब जब आपको लगे कि आपका जो vitamin d3 का लेवल है, मतलब बराबर तो चेकअप करवाना है, और अगर आपको लगे कि मतलब ठीक है, हाइपर नहीं होना चाहिए, ज़्यादा नहीं होना चाहिए, वो भी आपके लिए नुकसान होता है। तो जब आपको लगे कि वो बैलेंस हो गया है vitamin d3, तो आप उसको फिर छोड़ दें और बाद में फिर आप शुरू कर लें जब आपको कम लगे। और आप अपना जो टेस्ट करने की जो बात जिन लोगों को मतलब अगर आपने जब खा लिया है तो आपको अब लग रहा है कि नहीं, मगर आप अपना चेकअप एक बार करवा लें। तो जिन लोगों को जो टेस्ट करने की जो बात, जिन लोगों को बहुत ज़्यादा अगर डिफरेंस ही है इसकी मतलब डेफिशिएंसी है, तो उनके लिए सलाह दी जाती है कि एक मतलब इंट्रामस्कुलर इंट्रामस्कुलर करने की एक डीप आई ट्रांजेक्शन लगा दिया जाता है vitamin d3 का, जिससे आपको vitamin d3 एकदम से आपको पूरा हो जाता है। फिर आप मेंटेनेंस में ये कैप्सूल की टैबलेट ले सकते हैं, लेकिन ये आप डॉक्टर की सलाह पर ही लें, ठीक है। आप इसको डॉक्टर की सलाह पर ले, अपने आप खुद से ना लें। पहले vitamin d3 का टेस्ट कारण, उसके बाद ये सब डोज आपको कैल्शियम की भरपूर मात्रा में लेनी है, आपकी गाड़ियों की तरफ जाएगी और बाकी जो बीमारियों के खतरे हैं वो भी बचे रहेंगे। तो मुझे उम्मीद है कि मतलब आपको ये वीडियो बहुत पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसको शेयर ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि vitamin d3 आजकल बहुत ज़्यादा हो गया, क्योंकि हम बंद घरों में रहते हैं और हमें खुली हवा नहीं मिल पाती है। जो लोग गांव में रहते हैं उनको, उनको तो बहुत, उनको तो नहीं होती होगी ये प्रॉब्लम। तो स्वस्थ रहे, मस्त रहे, और चैनल को जिसने सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में कुछ अलग चीज़ों के साथ। तब तक अपना खूब सारा ख्याल रखें। सो टाटा एंड बाय बाय।